जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Engineer Usman Nawaz Basra, coordinator and executive member Islamabad Estate Agent Association, the only real estate association directly linked with Government of Pakistan. और कैपिटल इंटरनेशनल बिल्डर्स और रियल एस्टेट investment के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर अपने क्लाइंट्स के लिए, अपने व्यूवर्स के लिए, सब्सक्राइबर्स के लिए और इंक्वायरी होल्डर्स के लिए आज का जो हमारा टॉपिक है regarding capital smart city five marla जो residential plot है उसके हवाले से कुछ हम जो पॉइंट्स हैं वो डिस्कस करेंगे। वो पॉइंट्स जो हैं वो मैंने आ, उसमें कहते हैं कि सब डिवाइड किए हैं। उसके अंदर हम कौन कौन सी चीज़ें इस टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि cost of land जो है वो क्या चीज़ है, cost of land क्या होती है और पाँच मरला जो रेजिडेंशियल है capital smart city का, इसकी cost of land कितनी है। दूसरे नंबर दूसरे नंबर पे कि इसके ऊपर जो चार्जेस होंगे जिसको हम कहते हैं development charges, वो आलमोस्ट कितने होंगे। तीसरे नंबर पे इसका जो साइज़ है, मतलब कि स्क्वायर यार्ड्स के अंदर या जो इसकी डायमेंशन है स्क्वायर फीट के अंदर या मरला के अंदर अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं वो क्या चीज़ होगी। और क्या चौथे नंबर पे पाँच मरले की जो investment है वो अगर हम मार्केट का ट्रेंड देखा जाए तो क्या ये हमें वर्थ करती है या नहीं करती, ये चीज़ हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा हम <clears throat> पांचवा पॉइंट हम डिस्कस करेंगे कि balloted जो blocks हो चुके हैं उसके अंदर जो पाँच मरला है वो किस किस ब्लॉक के अंदर लाई करता है, ओवरसीज़ वन में, एग्जैक्टिव वन में, ये डिस्कस करेंगे। छठे नंबर पे हम डिस्कस करेंगे कि जो पेमेंट का जो ब्रेक डाउन है वो पहले क्या था और अब क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये भी डिस्कस करेंगे। सातवें नंबर पे हम डिस्कस करेंगे कि इस टाइम पे जो capital smart city ने एक relief package दिया हुआ है, डिस्काउंट पॉलिसी दी हुई है, अगर वो हम अवेल करते हैं तो हमें कितना ज़्यादा फ़ायदा है जो कि पहले नहीं था और आगे भी नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ों का एक मजमुआ है। पाँच मरले के हवाले से ये फ़र्स्ट वीडियो है। इंशाअल्लाह ताला इसी तरह जो है वो स्टेप बाय स्टेप हम सात मरला की भी बनाएंगे, दस मरला की भी बनाएंगे, बारह मरला एक कनाल और दो कनाल की, ये हम residential plots की बनाएंगे। इसी तरह हम विलास की भी बनाएंगे। तो सबसे पहले जी हम पाँच मरले का स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोग जितने भी हमारे अहबाब हैं जो वीडियो देख रहे हैं वो रमज़ान की बरकतें और सादतें जो हैं वो ये है कि समेट रहे होंगे और अल्लाह ताला के हजूर जो हैं वो ख़ुसूसी दुआ भी कर रहे होंगे कि जो ये पूरी मुल्क के अंदर जो है वो एक पूरी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, पूरी आ, आ, ये है कि आलम कायनात के अंदर जो वबाई मर्ज़ आया हुआ है, अल्लाह पाक उससे सबको महफूज रखें। तो अभी हम सबसे पहले अपने टॉपिक की जानिब जाते हैं।
सबसे पहले जी cost of land. देखिए जी, ये जो अभी बुकिंग होती है ना किसी भी हाउसिंग सेक्टर्स की, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को इस चीज़ की इंफॉर्मेशन नहीं होती, वो समझते हैं कि शायद ये चीज़ इंक्लूसिव development charges होती हैं। development charges आपका टाइम टू टाइम वेरी होता है। देखें, इन्फ्लेशन रेट आपने देखनी होती है, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आपने देखनी होती है, डॉलर रेट की सारी चीज़ें जो हैं ये मुतासर करता है development charges को। कोई भी सोसाइटी, बहुत कम सोसाइटीज़ हैं जो इंक्लूसिव development charges लेती हैं, लेकिन उनकी प्राइसेस फिर बहुत ज़्यादा हाई होती हैं। तो लेकिन 99% आजकल जो सोसाइटीज़ हैं, ये आज का ट्रेंड नहीं है, ये पिछले तकरीबन 10 से 15 साल से ये ट्रेंड चला आ रहा है कि वो development charges उस टाइम पे लेते हैं कि जब वो नियर टू पोजेशन की, जिसे कहते हैं कि नियर होते हैं। तो इसका सबसे पहले cost of land कितनी है जी? Cost of land इसकी बनती है चौबीस लाख और पंद्रह हज़ार रुपया, ये है इसकी cost of land. इसके बाद दूसरा जो टॉपिक है वो हम डिस्कस करते हैं, ये cost of land है, ये इंक्लूसिव development charges नहीं है। प्लीज़ अपने ज़हन में रखिएगा, बहुत से लोगों को ये चीज़ नहीं पता होती, वो बाद में फिर ये चीज़ होती है कि जी हमें पता नहीं था। इवन कि शेड्यूल के ऊपर भी प्रॉपर लिखा हुआ है कि ये जो प्राइसेस है ये एक्सक्लूसिव development charges है। तो इसके अंदर ये आपकी cost of land है। development charges इसके ऊपर आलमोस्ट आलमोस्ट कितने होंगे? देखें जी, तकरीबन तकरीबन जो मैनेजमेंट के साथ जो आ, मतलब कि सेल्स पार्टनर को आ, जो डीलर्स हैं, जो अटैच हैं, जिनको मतलब कि बताया, capital smart city तकरीबन लाख से डेढ़ लाख रुपया जो MARLA है उसके लिहाज से अपने जो development charges हैं वो रखे हुए हैं। हम एक रफली, हम मिनिमम भी नहीं जो है वो कंसिडर करते हैं, हम मैक्सिमम भी कंसिडर नहीं करते, हम एक मिड का फिगर लेते हैं। एक लाख बीस हज़ार रुपया हम जो है वो लेते हैं development charges. और अगर इसको मल्टीप्लाई बाय, क्योंकि ये पाँच MARLA बनता है, तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये छः लाख रुपया बनता है। छः लाख के लिहाज से अगर आप इसको चौबीस लाख पंद्रह में ऐड करते हैं तो तकरीबन तकरीबन ये आपके पास तीस लाख सवा तीस लाख रुपए का एक फ़िगर आता है जो आपको लमसम पड़ेगा इंक्लूसिव development charges. तो ये चीज़ अपने जहन में रखिएगा बिफोर booking कि development charges हर हाउसिंग सेक्टर लेता है और आपको पे करना पड़ता है। development charges जो हैं वो आपको किस शेप में पे करना पड़ता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। बहुत से हाउसिंग सेक्टर का डिफरेंट ट्रेंड है। एक ट्रेंड ये है कि आप अगर लमसम पे करते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट की रेशो भी मिल जाती है, जिस तरह प्लॉट पे भी आपको मिलती है cost of land पे। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि development charges पे भी आपको इंस्टॉलमेंट प्लान एक छोटा सा छः महीने का, एक साल का मिल जाता है। तो ये भी चीज़ अपने ज़हन में रखिएगा। अब आते हैं जी हम अपने तीसरे पॉइंट की जानिब, जो डायमेंशन है वो स्क्वायर यार्ड के अंदर जो है वो कितनी है, स्क्वायर फीट के अंदर कितनी है, MARLA के अंदर अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो कितनी है। तीसरा पॉइंट अभी हम डिस्कस करते हैं जी।
सबसे पहले जी ये ये चीज़ अपने जहन में रखें कि इस्लामाबाद में या इस्लामाबाद के जो हाउसिंग सेक्टर जो इस्लामाबाद में शामिल होंगे सीडीए की हद तक भी मैं आपको बता देता हूँ और जो फ्यूचर जो आपकी जोनिंग है उसके हवाले से भी बताता हूँ। इस्लामाबाद में मरला का कॉन्सेप्ट नहीं है। इधर जो भी आपको प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर मिलता है या जो भी आपको इनिशियल फेज़ पे बुकिंग पे जो भी डॉक्यूमेंटेशन मिलती है उसके ऊपर स्क्वेयर यार्ड्स मेंशन होते हैं, गज़ मेंशन मेंशन होते हैं, जिसको हम गज़ कहते हैं उर्दू में। स्क्वेयर फीट भी इधर मेंशन नहीं होता, या जो प्लाट की डायमेंशन है वो मेंशन होती है, या फिर गज़ मेंशन होते हैं जिसको हम स्क्वेयर यार्ड कहते हैं। अब इसकी डायमेंशन क्या है जी, पाँच मरला की ये बनती है जी पच्चीस पैंतालीस, पच्चीस फुट इसका फ्रंट है और जो इसकी डेप्थ है, जो मतलब कि लंबाई जिसको आप कह सकते हैं, वो फोर्टी फाइव फीट है। 25 मल्टीप्लाई बाय 45 अगर आप करते हैं तो ये 1125 स्क्वायर फीट आपके पास आता है, स्क्वायर फीट आता है। स्क्वायर फीट से स्क्वायर यार्ड में किस तरीके से जाते हैं, इसको आप डिवाइडेड बाय नाइन कर दें तो ये आपके पास स्क्वायर यार्ड बन जाता है, जिसको 125 स्क्वायर यार्ड कहते हैं, 125 स्क्वायर यार्ड। और अगर आपने इसी चीज़ को जो है वो मरलों में लेके जाना है तो 25 मल्टीप्लाई बाय 45 डिवाइडेड बाय 225 अगर आप करते हैं तो ये आपका पाँच मरले आ जाता है। तो ये आप लोगों को जो इसकी डायमेंशन है वो भी क्लियर होगी होगी। अब इसके बाद करते हैं कि जी चौथा जो पॉइंट है कि क्या इन्वेस्टमेंट के लिहाज से पाँच मरला क्योंकि छोटा साइज़ है, क्या ये वर्थ करता है या नहीं करता। देखें, जो जब भी एक चीज़ बुक करवाएं कोशिश किया करें अपनी चादर देख के पाँव फैलाएं। बहुत से लोग मिसगाइड करते हैं लोगों को कि जी ये अभी आप करवा लेंगे, हम आपको ट्वेंटी परसेंट के बाद इस तरह बेच देंगे। कोशिश किया करें, कोशिश किया करें इंस्टॉलमेंट वाली जो चीज़ होती है वो जिसे पंजाबी में कहते हैं कि ए तुसी एक एक मतलब कि हर तीन महीने बाद या महीने के बाद जो वो आपकी नहीं होती कमेटी आप डाल रहे हैं, तो ये आपकी एक कमेटी का सिलसिला चलता है जो तीन साल चार साल चलता है, उसके बाद जाके एक आपको अच्छा रिटर्न एक मिल जाता है, ठीक है। तो कोशिश क्या करें, जब भी इंस्टॉलमेंट वाला प्लान किसी भी हाउसिंग सेक्टर में आप अवेल करते हैं तो उसको कोशिश करें कि एंड तक चलाए, क्योंकि उसी में ही आपको फ़ायदा होता है। नंबर वन के। दूसरे नंबर पर पाँच मरला जी, इसकी वर्थ क्या ये करता है इन्वेस्टमेंट के लिए क्या या नहीं करता। देखें जी, किसी भी हाउसिंग सेक्टर में जो सबसे छोटे साइजेस होते हैं सबसे ज़्यादा सेल और सेलिंग और परचेजिंग उनकी होती है, क्योंकि बड़े साइजेस जो होते हैं एक तो उनकी जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, हर बंदा उसके अंदर अपने आप को अकोमोडेट नहीं कर सकता, फैसिलिटेट अपने आप को नहीं कर सकता। लेकिन पाँच मरला, सात मरला, दस मरला, ये तीन साइजेस ऐसे हैं कि ये आपकी ऑल राउंड इन इस्लामाबाद ट्रेंड बता रहा हूँ कि ये सबसे ज़्यादा आपकी बिकते हैं। और पाँच मरला सबसे ज़्यादा, क्योंकि सबसे छोटा साइज़ ही पाँच मरला है, तो सबसे ज़्यादा रोलिंग इन्वेस्टमेंट आपकी पाँच मरले की है। तो ये वर्थ करता है, जो लोग शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स भी हैं, इधर लॉन्ग टर्म है, उनके लिए ये वर्थ करता है। उसके बाद जी बैलेटेड इसके ब्लॉक कौन कौन से हैं। देखिए जी, capital smart city के जो बैलेटेड ब्लॉक्स हैं वो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन है और एग्जैक्टिव वन है, ठीक है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी 40 परसेंट या 50 परसेंट पेमेंट अपनी सोसाइटी की रिकॉर्ड में आई थी और ये बैलेटिंग के लिए शामिल हुए थे। जो लोग नहीं थी हुए वो अभी तक बैलेटिंग के अंदर नहीं आए, ठीक है। अब इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि ब्लॉक्स जो हैं वो कितने हैं और क्या हिसाब किताब है। इसके अंदर अब पाँच मरला जो ओवरसीज़ है वो आपका ब्लॉक एल के अंदर है, ब्लॉक ई के अंदर है, जी के अंदर है और एच के अंदर है और एग्जैक्टिव ब्लॉक बी के अंदर है और सी के अंदर है। किसी दोस्त को मैप चाहिए है, Capital Smart City का मास्टर प्लान चाहिए है, एग्जैक्टिव का चाहिए है, जो बैलेटेड है वो चाहिए है या फिर ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन का चाहिए है, वो नीचे दिए हुए नंबर पर राब्ता कर सकता है। मैं आपको व्हाट्सअप के ऊपर सेंड कर दूंगा। अब एक क्वेश्चन होता है कि जी जो न्यू अभी हम बुकिंग करवा रहे हैं तो वो वो क्या चीज़ होगी। देखें जी, ये वो लोग थे कि जिन्होंने 40 परसेंट अपनी पेमेंट की और अपने आप को बैलेटिंग के लिए एलिजिबल किया। अभी सोसाइटी की पॉलिसी ये है, जो पहले 40 थी अब वो 20 पे उन्होंने रिड्यूस किया, क्योंकि Capital Smart City ने अपनी जो जो उनकी डिमांड है प्लॉट से उससे बहुत ज़्यादा एरिया जो है वो डेवलप कर दिया है। इसी वजह से सोसाइटी 40 से 20 पे लेके आई, क्योंकि उनके पास बहुत सी ऑप्शन अवेलेबल है अवाम को फैसिलिटेट करने के लिए, उनको अकोमोडेट करने के लिए। तो ये चीज़ अपने मद्देनज़र आप रखिएगा ज़रूर कि अब आप जो चीज़ है वो 20 परसेंट पे आ सकते हैं और न्यू ब्लॉक्स इसमें आएंगे, ओवरसीज डिस्ट्रिक्ट टू के ब्लॉक्स आएंगे और बहुत ज़्यादा मतलब कि एक वाफर मकदार में एक बहुत वसी अरीज़ ये सोसाइटी है, हबीब रफ़ी ग्रुप की है। आप लोगों को पता है हबीब रफ़ी ग्रुप किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। अभी तक ऐसा कोई कंस्ट्रक्शन ग्रुप पाकिस्तान में नहीं जिसका पोर्टफोलियो इतना स्ट्रॉन्ग हो पाकिस्तान लेवल में भी या ओवरसीज़, वो ज़्यादा आप लोग समझ सकते हैं। Payment break down क्या है जी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पहले क्या थी और अब क्या है। देखें जी, पहले ये था कि प्राइस आपको पता है चौबीस लाख और पंद्रह हज़ार रुपया है, ठीक है। पहले ये चीज़ होती थी कि आप टेन परसेंट और टेन परसेंट से करवाते थे और अभी भी आप टेन टेन से करवा सकते हैं, लेकिन अभी अगर आप ट्वेंटी से करवाते हैं तो आप बैलेटिंग के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। बैलेटिंग से तकरीबन हफ्ता दस दिन पहले सोसाइटी आपको कॉल करती है, आपको जब कह, कहती है कि जी आप आएँ या नहीं, अपना कोई नुमाइंदा भेजें कि वो अपना प्लाट, आप अपना प्लॉट जो है वो देख सकते हैं, वो आके चूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ बेसिकली होती है। बहुत से लोगों का ये भी कॉन्सेप्ट होता है और माशाल्लाह जो सुबहान अल्लाह समझाने वाले हैं वो भी है कि जी अभी आप पेमेंट करें, हम अभी सिलेक्ट कर देते हैं। नोटिस प्रॉपर है कि ये at a time of balloting आप एलिजिबल हो सकते हैं। बैलेटिंग के टाइम आप हफ्ता दस दिन पहले आपको सोसाइटी बुलाती है, वन बाय वन बुलाती है और आप चूज़ उसको कर सकते हैं। ये सारी चीज़ आपकी उस बंदे के ऊपर डिपेंड करती है जिससे आप बुकिंग करवा रहे होते हैं सारी चीज़ें। तो ये ये ज़रा थोड़ा टेक्निकल पॉइंट है, ये समझिएगा।
तो उसके बाद जो मेन चीज़ है, पहले ब्रेकडाउन था आपका तकरीबन तकरीबन तीन साल का, बारह क्वार्टर आपके बनते थे, एक लाख साठ हज़ार रुपये का तकरीबन एक क्वार्टर बनता था। मतलब कि ट्वेंटी परसेंट पे करके तकरीबन समझें कि चार लाख और तिरासी हज़ार रुपया पे करके four lakh eighty three thousand इसकी ट्वेंटी परसेंट पेमेंट बनती है। ये पे करके आपके one lakh and sixty thousand rupees quarterly बनती थी, जो कि अभी साढ़े तीन साल पे जो तीस अप्रैल तक की ऑफ़र है उसमें one lakh and thirty eight thousand हो गया। मतलब कि पर क्वार्टर आपका तकरीबन बाईस हज़ार रुपये का फ़र्क आया। दूसरे नंबर पे क्या चीज़ है कि अगर आप इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट पेमेंट करते हैं, जो बेनिफिट्स हैं इस टाइम पे relief package के, अगर आप हंड्रेड परसेंट पेमेंट करते हैं तो बारह परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा, जो कि पहले था दस परसेंट। तो अभी मैं आपको बारह परसेंट बता देता हूँ कि बारह परसेंट तकरीबन कितना डिस्काउंट बनता है। ये जी मैं अभी आपको बताना, बारह परसेंट तकरीबन आप समझें कि दो लाख और नब्बे हज़ार रुपये आपको डिस्काउंट मिलता है। पहले जो चीज़ फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलता था फिफ्टी परसेंट पेमेंट पे, अब वो सिक्स परसेंट डिस्काउंट मिलता है। इसके अलावा इंस्टॉलमेंट्स अलहदा है, आप ट्वेंटी परसेंट करवा के तीन इंस्टॉलमेंट तक भी अगर आप जमा करवाते हैं तो एक आपको इंस्टॉलमेंट के ऊपर भी टेन परसेंट तक डिस्काउंट मिलता है, जो कि तकरीबन तकरीबन आप समझें कि एक अगर हम इसका निकालते हैं एक लाख अट्ठतीस हज़ार का दस परसेंट, तो तकरीबन तेरह हज़ार आठ सौ भी अगर आप तीन इंस्टॉलमेंट तक जमा करवाते हैं इकट्ठी, तो ये भी आपको डिस्काउंट मिल सकता है। तो ये है एक relief package के हवाले से आपको बता दिया कि जो इसका relief package है वो ये चीज़ है कि अभी आपके पास टाइम है, ये चीज़ आप अवेल कर सकते हैं। चौबीस लाख पंद्रह का development charges भी आपको बताएं, dimension भी बताई, investment worth भी बताई, इसके अलावा balloted blocks भी बताएं और बेनिफिट्स भी बताएं कि अभी क्या है। अगर आप ये है कि हाँ, उसकी जानिब जाते हैं, पार्क फेस हो गया, कॉर्नर हो गया, मेन रोड की दो कैटेगरीज होती हैं, एक होती है आपकी 41 फीट से लेके 99 फीट की जो डबल रोड है। अगर ये तीन चीज़ें आप लेते हैं, पार्क फेस या कॉर्नर या मेन रोड 41 फीट से 99 फीट तक, तो आपको 10 परसेंट एक्स्ट्रा इसका पे करना पड़ेगा, जो दो लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ बनता है। और अगर आप कहते हैं कि जी मुझे 100 फुट या उससे बड़ी रोड का प्लॉट चाहिए तो आपको 15 परसेंट ऑफ टोटल प्राइस जो है वो पे करना पड़ेगा। और इसके अलावा जो मेंबरशिप फ़ीस है वो बारह हज़ार रुपये ये at a time of booking भी आप पे कर सकते हैं या किसी भी इंस्टॉलमेंट के साथ आप पे कर सकते हैं। कोशिश किया करें at a time of booking पे कर दें। उम्मीद करते हैं आपको आज की कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की वीडियो पाँच मरले की पसंद आई होगी। मज़ीद मालूमात के लिए आप नीचे दिए हुए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कैपिटल इंटरनेशनल तकरीबन तीन से चार साल से capital smart city के साथ काम कर रहा है। हम आपको अच्छी डील्स इसमें ऑफ़र कर सकते हैं। आप नीचे दिए हुए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।